जै भवानी, मैं हूँ सुरेंदर सिंग शेखावत आज के इस वीडियो में हम जानेंगे राजपूतों के परमुक 36 राजवन्सों अथवा कुलों में से एक परमुक वन्स चोहान वन्स के बारे में चोहान राजपूत वन्स का भारती इतिहास में एक विशेज इस्तान है चोहान राजपूतों ने साथवी सदी से लेकर देश की सोतनतरता तक राजस्थान सहीत भारत के विभिन प्रांतों पर सासन किया तता चोहानों ने दिल्ली पर सासन कर समराट का पद भी प्राप्त किया चोहान राजपूत वन्स में अनगिनत वीर योद्धाउं ने जनम लिया और अपने पुरसार्त के बल पर सताब्दियों तक सासन भी किया दिल्ली के अंतिम हिंदु समराट पर्थी राज चोहान भी चोहान राजपूद वन्स के एक सक्ति साली समराट थे जिनकी वीरता और प्राकरम को आज भी पूरी दुनिया नमन करती है यदि चोहान राजपूद की उत्पति की बात करे तो इसके भी विभिन उल्लेक मिलती है भविष्य पुरान तता महाकवी चंदर वर्दाय द्वारा रचिते पर्थ्वी राज रासों के अनुसार पर्मार पर्तिहार तता चालुक के सहीत चोहानों की उत्पति माउंट आबू पर ब्राह्मनों द्वारा किये गए ब्रमा हों में हुई तता ये अगनी से उत्पन होने के करण अगनी वन्शी कहलाई वहीं हमीर महाकावी तता अजमेर शीलालेको के अनुसार चोहान भगवान स्रीराम के वनसज हैं तता सूर्य वन्शी रासपूत है विद्वान पंडित गोरी संकर ओजा तता सीवी वेद के अनुसार भी चोहान सूर्य वन्शी रासपूत ही हैं लेकिन चोहानों का करंबद इतिहास वसुदेव चोहान से मिलता है इनकी राजदानी अही छत्तरपूर थी वसुदेव ने हुनों को देश से बाहर निकाला और अपनी कुलदेवी के नाम पर साकंबरी नगर बसाया जिसे आज सांबर कहा जाता है जन्ता के सुईधा के लिए यहां सांबर जील का भी निर्वान करवाया गया चोहानों की कुल्देवी की बात करें तो चोहानों की कुल्देवी है साकंबरी माता साकंबरी माता का मंदिर जैपुर जी लेके सांभर में इस्तित है साकंबरी माता दुर्गा माता का ही एक रूप है जिसका अर्थ होता है साख से जनता का भरन पोसंड करने वाली माता जले के नाडोल कश्मय में इस्तित है चोहान रास्वूतों का गोत्र होता है वत्स परवर होता है और्व्य चेवन भारगव झमदग्न्य अप्तुवान वेद होता है सामवेद साका होती है कोथुमी सुत्र होता है गorbिल्ल करह सुत्र गुरू है वशिष्ट, रिशी है सांडिल्य, कुल देवता है अचलेश्वर महादेव, तीर्थिस्तान है भरगु छेत्र, नदी है चंदर भागा, निसान है पीले धोजपर गरुड का निसान, सस्तर है तलवार, तता व्रक्स है आसापाला का व्रक्स चोहान वन्स मुख्य 24 साखाओं में बटा है यह साखाए हैं हाडा, देवडा, निर्वान, सोनगरा, भदोरिया, निकुम्ब, बंकट, खीची, साचोर, पावेचा, मलानी, पुर्विया, छचेरिया, उजवानिया, चांदा, बालेचा, मेलवाल, दुर्रा, मड्रेवा, खेर्ची, पशेरिया, भावर, रुशिया, बचगोती चोहान, यह 24 साखाए हैं चोहान राजपुतों की मुख्य। इसके अलावा चोहान राजपुतों की और भी अनेक मुख्य। साकाई हैं आइए इनके बारे में और अधिक जानते हैं पहली साका है चाहिल कि पुत्र अजरा जी के वंसज चाहिल कहला है , आजकल चाहिल मुस्लमान भी है जो इनकी अजराजी के वंसज है मोहिल चोहान राजा बजराजी के वनसज मोहिल जी के वनसज मोहिल चोहान कहलाए इनके वनसज मोहिल मुसलमान भी है जोड चोहान राजा शिद्ध के वनसज जोड ले जी से जोड चोहानों की उत्पती हुई वर्तमान जुन जुनू तता नरहड छेतर पर ग्यारवी सदी से सोलवी सदी तक जोड़ चोहानों का सासन था चोहानों की यह खाप अबे लुप्ध हो चुकी है पुरविया चोहान बाबर के विरुद मारणा सांगा जी की साहिता के लिए मेनपुरी उत्तरप्रदेश से चंदरभान चोहान जी चार हजार घुड सवारों की सहीत बयाना की युद में सामिल हुए थे यह पूरव दिशा से आये थे इसलिए इनके वनसज पुरविया चोहान कहलाई सांबरिया चोहान सांबर चोहान सांबरिया चोहान कहलाई भदोरिया चोहान राजापूर राजी चोहान ने भदावर नामक चोहान को जीता इसलिए इनके वनसज भदोरिया चोहान कहलाई इनकी चार साकाई हैं कमेथिया, कुदरकोटिया, मुझवार तथा अठमेया चाहरदे चोहान समराट पर्तिवराद चोहान के भाई चाहरदे जी के वनसजी नीमराना में बशे वे चाहरदे चोहान कहलाए अभी ये राजस्तान के अलवर तता हरियाना में सबसे ज़्यादा बसे है नाडोलिया चोहान नाडोल के चोहानों को नाडोलिया चोहान कहा गया मादेचा चोहान राजा मानकराज जी के वनसजे लाल सिंग जी चोहान मदर देश में जाकर बसे इस कारण लाल सिंग जी के वनसज माद्रेचा कहलाई वही कुछ इत्यास कारों के अनुसार मादरी गाउं में रहने के कारण इनके वनसज माद्रेचा या माद्रेचा कहलाई नार चोहान लाखन जी चोहान के वनसज नार चोहान कहलाई सूरा और गोयलवाल मलाणी नाडोल के राजा लक्समन जी के वन सजे पावेचा कहलाए दंदेर चोहान मनक राज जी के एक वनसजे दून्धेट जी के वनसजे हैं ये चोहान देवडा चोहान नाडोल के राजा लक्समन जी के तीसरे पुत्तर अस्वरा जी या आसल जी के राणी बाचाचल देवी के पुत्तर देवीरा के कारणे उनके वन्चज देवडा चोहान कहलाई देवडा चोहान की मुक्य खापे हैं बावनगरा देवडा, मामावला देवडा, बढगामा देवडा, बागडिया देवडा, बशी देवडा, कीतावत देवडा, गोसलावत देवडा, दूंगरोत देवडा, सीवसिंगोत देवडा, लखावत देवडा, बालोत देवडा, हातियोत देवडा तथा चीबा देवडा चोहान बागड़िया चोहान बागड़ छेतर के चोहान बागड़िया कहलाई बढगड़िया चोहान मेनपूरी के राजा गांगय देव के वनसज बढगड़िया चोहान कहलाई बचगोती चोहान वच्छ गोतरी चोहानों को ही बच्छ गोती चोहान कहा गया इनके साकाई हैं राजकुमार तथा रजवार खींची चोहान खींची चोहानों की उत्पति के अनेक मत है लेकिन जो सबसे सटीक है वो है राजा मानक राजी चोहान ने गवारियों के यहां खीचडी खाई थी इसलिए उनके वनसज खीची कहलाए निर्वान चोहान आसराव जी देवडा के पांचवे पुत्र नर्देव जी देवडा के खंडेला के राजकुमार को हरा कर उन्होंने वहां अपना सोतंतर राजे बनाया इससे परसन होकर उनके पीता आसराव जी ने उन्हें निर्वान के उपादी दी इसलिए नर्देव जी के वनसज निर्वान चोहान कहलाए निर्वानों ने इस छेतर पर पान सो वर्सों तक सासन किया था सोनगरा चोहान जालोर का प्राची नाम जाबालीपूर था इसमें सुनगिरी दुर्ग था जिसका नाम बदलकर सोनलगड भी किया गया इसी सोनलगढदूर के नाम पर राजा कीरती राज चोहान के वल्लशाजे सोनलगण चोहान केहलाई इनकी मुख्य कापे हैं अखे राज सोनलगण बोड़ा रूपचिंग होते, मानसिंग होते भानसिंग होते, चांदन, हापड़े बाचोड़ा, भीलावचोड़ा, रोहेचा बाचोड़ा, बालेचा तथा अबशी ये सोनगरा चोहानों की मुख्ये खापे है हाडा चोहान चोहान राजा भानूराज अस्तिपाल जी के वनसज हाडा चोहान कहलाई क्योंकि अस्ति को हिंदी में हड़ी कहते हैं इसलिए हड़ी से हाड़ा राजपूत हुए ये। हाड़ा राजपूतों का सासन कोटा तता बुंदी पर रहा। हाड़ा चोहानों की मुख्या खापे हैं दुगदलोते, मोहणोते, हत्वते, हलुपोता, लोहराज, हर्पात्पोता, जतावते, खीजूरीका, नवरंगपोता, थारूडे, लालावते, जाबदू, अखावते, चूडावते, अदावते, नरब्दपोता, भीमोते, हमीरका, मोकलोते, अरजुनोते, सुर्टानोते, हरदाउते, भेजावते, इंदर्चाद लेते, बेरिसालोते, मोहम शिंगोते, माहे शिंगोते, दीप शिंगोते, भादूर शिंगोते, सरदार शिंगोते, तथा माधानी, ये हाड़ा चोहानों की मुख्य खापे हैं इसके अलावा चोहान राशवुतों की और भी अनेग खापे और साखाये हैं जैसे मुहनोत नेंशी के अनुसार रावसिया, डडरिया, बकसरिया, सेलात, बेहाल, बोलत, गोलासन, नहखन, बेस, शेप्टा, डिम्निया, हुर्डा, महालन तथा बंकट करनल टोड के अनुसार पाविया, सक्रेचा, बूरेचा, चाचेरा, रोभी, चादू, निकुम्प, भावर, तथा बंकट तथा राजपुताना इतियास के अनुसार और भी अनेक साकाएं हैं जैसे बहोता, कजियला, तिलवाडा, सरपटा, चित्रावा, चंडालीका, बडेरा, मोरी, रेवडा, चंदना, बंकटा, वच्चला, जुम्रिया, तुलशी च्रण, सलावत, डिडूरिक, चारंगे, मोतिया, मानक, अब्रा, गोटवाल, जाम, बड्डू, मालन, पच्वाना, जोंजा, जनवार, संगराईचा, भुराईचा, बिलाईचा, तशीरा, चचेरा, रोस्वा, चुंदू, बाकेता, गिरामंडला, खेरा, पुया, बाहू, कमोदरी, कनाजी, देवरिया, कोपला, नाहिरिया, कश्मीड, आवेल, बाली, बनाफर, गलक, बरहा, चले, सराल, र जाम, चंदर, तता, चितरंग, चोहान, तो इस परकार ये चोहान, राजपूतों की मुख्य मुख्य खापे, साखाए, और उपसाखाए हैं, यदि बात करें चोहान, राजपूतों के ठीकाने और रियास्तों की, तो हम इस से पहले इन पर वीडियो बना चुके हैं, आप तो है वीडियो हमारे चैनल राजपूत मिस्ट्री पर जाकर जरूर देखे, साथ में राजपूत मिस्ट्री चैनल को सबस्क्राइब भी जरूर कर ले, मैं हूँ सुरेंदर सिंख शेखावत, जै भावानी, जै राजपूताना